Hello and good evening everyone, welcome to Arun sir Pathshala. So friends, as I promised you, आज है पंद्रह तारीख और आज से हमारी eleventh commerce की बैच स्टार्ट हो रही है और मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, थंबनेल आपने देखा, Economics से। जी हाँ, chapter one introduction to micro economics आज मैं डिस्कस करूंगा। क्या क्या प्रॉब्लम्स हमको Economics में फेस करनी पड़ती है, क्या है स्कैरसिटी, क्या डिफरेंस है माइक्रो और मैक्रो का, सब इस वीडियो में होगा। सो वीडियो को पूरा देखना और आने वाली वीडियो के लिए बेल आइकन दबा देना। So let's start. So friends, first chapter में हम कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, मैं उसका एक बार आपको ओवरव्यू दे देता हूं, फिर हम डिटेल में एक एक टॉपिक को देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कि भाई Economics ही क्या होता है, जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं वही क्या है। हालांकि आपने नाइन्थ और टेंथ में इसको पढ़ा, बट Economics क्या है उसके बारे में बात करेंगे। अच्छा, Economics पढ़ने से पहले पहले हम बात करेंगे कि इकोनॉमी क्या है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, ठीक है। Economics प्रॉब्लम्स के बाद हम इसमें बात करेंगे कि डिफरेंस क्या है माइक्रो और मैक्रो का, माइक्रो और मैक्रो Economics का डिफरेंस क्या है वो हम पढ़ेंगे। अच्छा, सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमी क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। सो, इतनी चीजें तो हम बात करेंगे भाई पहले चैप्टर के इस वाले वीडियो में, ठीक है। इसके बाद भी बहुत सारी चीजें हैं, primitive and normative account economics क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। सो, वो आएगा नेक्स्ट वीडियो में। अभी की जो बात करूंगा सिर्फ introduction वीडियो है, तो इतनी सारी चीजें आपको Economics क्या है, क्यों पढ़ते हैं हम Economics, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Yes, why we need to study economics, why do we need to study economics, हमको Economics आखिर पढ़ना क्यों है उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। सो चलिए वन बाय वन सारी प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व कर देता हूं। So now friends, let us discuss about economics क्या है, और उसको डिस्कस करने के लिए थोड़ा और डीप में जाएंगे, हम समझेंगे इकोनॉमी क्या है, ठीक है। Let's try to find out what is economy. So basically if we talk about as a definition part की बात करें तो इकोनॉमी is a place, ध्यान से देखिएगा कि economy is a place that provides opportunity, economy is a place that provide opportunity to earn and expense. Earn करने के लिए और एक्सपेंस करने के लिए जो जगह है वो है इकोनॉमी, ठीक है। And the study of economy is economics.
ठीक है। So study of economy is economics. और इकोनॉमी की बात करें तो it's a place that provides opportunity to earn and expense. और जब हम बात करते हैं अर्न और एक्सपेंस की तो वहीं पर प्रॉब्लम्स खड़ी होती है, क्योंकि सबकी इनकम एक जैसी नहीं है उस और सबकी डिजायर्स जो हमारी वांट्स हैं अनलिमिटेड है, उनको फुलफिल करने के लिए जो रिसोर्सेज है वो लिमिटेड है। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स वहीं से शुरू होती है, क्योंकि जब हमारी जरूरतें बढ़ने लगती है और हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होते तो वहां पर काम पड़ता है हमें Economics का। Economics deals with such kind of activities. ठीक है, तो Economics की डेफिनेशन अलग अलग इकोनॉमिस्ट ने अपने तरीके से दी। कुछ लोगों ने वेल्थ को सेंटर में रखा, ठीक है, कुछ लोगों ने वेलफेयर को सेंटर में रखा, ठीक है, कुछ लोगों ने स्कैरसिटी को सेंटर में रखा और कुछ लोगों ने डेवलपमेंट को सेंटर में रख के Economics की डेफिनेशन दी। जैसे वेल्थ यानी all about money, Adam Smith जो कि Economics के फादर कहे जाते हैं, he is a father of economics. क्या थे वो? Economics के फादर। उन्होंने अपनी बुक लिखी, ठीक है, an inquiry to the nature and causes of wealth of nation, उनकी बुक का नाम था वेल्थ ऑफ नेशन। उसमें उन्होंने डिस्कस किया और बताया कि economics is all about study of wealth, पैसे की जो स्टडी होती है उसी को हम Economics कहते हैं। लेकिन उसके बाद है ना प्रोफेसर मार्शल आए, इनकी स्टडी, इनके बारे में हम बाद में ऑर्डिनल और कार्डिनल अप्रोच जब पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में ह्यूमन बिहेवियर वाला, तब वहां पर आपको मैं डिटेल में बताऊंगा। तो मार्शल ने जो है कहा कि economics is not only study about wealth, wealth तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ it's also study about welfare. ठीक है, ये वेलफेयर की भी स्टडी है जिसको आप ह्यूमन बिहेवियर कह सकते हो। दूसरा जो तीसरे नंबर के हमारे आए, ठीक है, इन्होंने रॉबिन्सन सर थे, इन्होंने कहा कि वेल्थ और वेलफेयर को लिया आपने, आप स्कैरसिटी को भूल गए, क्योंकि सारी वेल्थ और वेलफेयर इस रिसोर्सेज से जुड़ी हुई है जो कि लिमिटेड है। तो उन्होंने अपनी Economics की डेफिनेशन में स्कैरसिटी को सेंटर में रखा। और मॉडर्न Economics के फादर जो कहे जाते हैं सैमुअल्सन, उन्होंने अपनी डेफिनेशन में ये कहा कि ये सारी चीजें ना बहुत ओल्ड हो चुकी है, अब Economics एक बहुत बड़े थॉट के साथ काम करता है जो कि बात करता है डेवलपमेंट की। आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा है डेवलपमेंट कितना बड़ा थॉट है। तो सैमुअल्सन सर ने कहा कि economics is all about development. So अलग अलग प्रोफेसर्स इकोनॉमिस्ट ने अपने हिसाब से बहुत सारी डेफिनेशंस दी, ठीक है, लेकिन फाइनली जो डेफिनेशन, एक कॉमन डेफिनेशन निकल के आती है कि economics is a science that deals with human behaviour. ध्यान से समझने की कोशिश करिए, अगर एक नॉर्मल Economics की कॉमन डेफिनेशन की बात करें तो Economics is a science, ये वो साइंस है that deals with human behaviour. किससे डील करता है ये? Human behaviour.
ठीक है। अब ह्यूमन बिहेवियर की जब बात आती है तो वहीं से सारी प्रॉब्लम्स खड़ी होती है। प्रॉब्लम ऑफ स्कैर्सिटी, कमी जिसको कहते हैं, ठीक है। कैसे स्कैर्सिटी क्यों? क्योंकि each and every person has its his or her own demand, सबकी अपनी अपनी डिमांड है और उसको फुलफिल करने के लिए रिसोर्सेज तो लिमिटेड है, ठीक है। अब इसमें बात आती है कि ह्यूमन नेचर और ह्यूमन बिहेवियर से जुड़ी कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं और उन प्रॉब्लम्स को डील कैसे करते हैं, वो मैं आपको बताता हूं। So now friends, the next question that arises is that कि why do we study economics, हम Economics पढ़ते क्यों हैं? तो वहां पे प्रॉब्लम सबसे बड़ी जो खड़ी होती है और जिसकी वजह से Economics का जन्म हुआ या जिसकी वजह से Economics इतना पढ़ा जा रहा है, वो है स्कैर्सिटी। क्योंकि अगर स्कैर्सिटी की प्रॉब्लम नहीं होती तो हमको Economics पढ़ने की जरूरत ही, चाहे वो डेवलप्ड हो या डेवलपिंग कंट्री हो। तो सबसे पहले स्कैर्सिटी क्या होता है? स्कैर्सिटी को हिंदी में कहते हैं कमी, ठीक है। तो जब हमारी रिक्वायरमेंट्स, हमारी जो नीड्स है, हमारी जो जरूरतें हैं, उनको पूरा करने के लिए जो रिसोर्सेज हैं, अच्छा रिसोर्सेज क्या होते हैं? रिसोर्सेज की कई बार डेफिनेशन पूछी जाती है। तो resources are the one that fulfils our need, हमारी जरूरतों को जो पूरा करते हैं वो होते हैं रिसोर्सेज। लेकिन जब ये रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, ठीक है, हमारे पास जब ये रिसोर्सेज लिमिटेड है, तब हम क्या करते हैं तब हम क्या करते हैं हम उस रिसोर्सेज को सही तरीके से यूज करते हैं कि भाई कौन सा जरूरत का है, हम अपनी प्रायोरिटी सेट करते हैं। तो यहां पर रीजन मतलब क्या निकल के आ रहा है कि हम Economics पढ़ क्यों रहे हैं कि जब हमारी डिमांड जो है वो ज्यादा हो और उसके कंपैरिजन में सप्लाई क्या हो, कम हो। जब डिमांड बहुत ज्यादा हो और सप्लाई उसकी कम हो रही है, इसका मतलब है कि हम अपनी पूरी जरूरतों को पूरा नहीं कर पा रहे, तो वहां पे किस क्या खड़ा होता है, वहां पे टॉपिक आता है इकोनॉमिक प्रॉब्लम, यानी देश में को जो है आर्थिक समस्या है, जिसको हम कहते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम, ठीक है। तो उस लिए हमें Economics पढ़ना पड़ता है। अब इकोनॉमिक प्रॉब्लम का डेफिनेशन आपसे पूछा जाता है वन मार्क में। एक तो वन मार्क का क्वेश्चन ये है, ठीक है, और एक ही मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is economic problem, what is economic problem, economic problem क्या होता है, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन मैं बोलता हूं, लिखते जाइए, ठीक है। इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स इन्वॉल्व्स, ध्यान से, economic problems involves the fulfilment of unlimited desire with limited resources by choosing correct need. फिर से, Economic problem involves with the fulfillment of unlimited desires or unlimited need with limited resources by choosing our best need या choose by giving priority। ठीक है, ये है हमारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम की डेफिनेशन। ये पूछा जाता है वन मार्क में। और इकोनॉमिक प्रॉब्लम किससे निकलता है? इकोनॉमिक प्रॉब्लम निकलता है स्कैरसिटी से, जिसका मतलब है कि कमी, यानी डिमांड जब हमेशा सप्लाई से ज्यादा होगी तो स्कैरसिटी होगी, कमी आएगी, कमी आएगी तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम होगी। और उसी लिए हमें इकोनॉमिक, भैया अगर आप दवा लेते क्यों हो, बुखार होता है या बीमार होते हो तभी ना दवा लेते हो, तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम आएगी, इसीलिए Economics की स्टडी की जाएगी। ठीक है। So friends, now we will discuss about why do we have economic problems in our economy. हमारी या किसी की भी इकोनॉमी में इकोनॉमिक प्रॉब्लम आती क्यों है, ठीक है। तो हमने जैसे कि अभी बात किया कि इकोनॉमिक प्रॉब्लम की जड़ ही है क्या, लिमिटेड रिसोर्सेज, जिसको आप क्या कह सकते हैं स्कार्सिटी। ठीक है, सबसे बड़ा रीजन क्या है कि स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज, रिसोर्सेज जो है वो लिमिटेड है, हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है, ये एक बहुत बड़ा रीजन है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं वाटर, ठीक है, पानी एक लिमिटेड रिसोर्स है, ठीक है। अब यहां पर आ सकता है पानी की मल्टीपल जरूरतें हैं, यूजेस हैं हमारे लिए। पानी पीने के लिए भी है, पानी हमारे कपड़ों को साफ करने के लिए भी यूज में आता है, पानी हमारे किचन में काम लगता है खाना बनाने के लिए। तो वाटर हैज मल्टीपल यूजेस, उसके कई सारे यूजेस हैं। अब हमें डिसाइड करना है कि पानी को मैं पीने के लिए यूज करूं या पानी को कपड़े साफ करने के लिए यूज करूं, ये आपको डिसाइड करना है, क्योंकि हमारी जरूरतें बहुत ज्यादा है। तो दूसरा रीजन जो प्रॉब्लम निकल के आया कि अनलिमिटेड वांट, अनलिमिटेड वांट्स, इंसान की जरूरतें इच्छा मन की तरंगे हैं जो कभी भी कहीं भी उत्पन्न हो सकती हैं। हमारी जो डिजायर्स है, हमारी जो वांट्स हैं, इनका कोई अंत नहीं है, ठीक है, ये कभी भी कहीं पर भी हो सकती है। और जब एक वांट्स आपकी एक जरूरत पूरी होती है तो तुरंत वो जन्म देती है दूसरी जरूरत को। घर नहीं था, घर लिया, एक बेडरूम हॉल किचन हुआ, अब दो चाहिए। टू व्हीलर लिया, अब फोर व्हीलर चाहिए, फोर व्हीलर में भी ब्रांडेड बड़ी चाहिए। तो मतलब हमारी वांट्स जो है वो कभी खत्म ही नहीं होती। तो फुलफिलमेंट ऑफ वन वांट एक खत्म होता है, that give birth to the new one, वो जन्म देता है एक दूसरी नई जरूरत को। तो इस तरीके से हमारी जरूरतें हैं वो कभी भी खत्म होती ही नहीं। तो we have to give priority to our needs.
We have to give priority to our needs, यानी हमें अपनी आवश्यकताओं का क्रम निर्धारित करना होता है कि भाई अगर मेरे पास पैसा है तो मेरी पहली रिक्वायरमेंट फूड है, फूड होगा तब हाउस है, हाउस होगा तब कार या वो कुछ है या फिर एजुकेशन है, उसके बाद होगा तब उसके बाद का। तो ये हमारे लिमिटेड रिसोर्सेज होने की वजह से हमने अपनी डिजायर्स, अपनी वांट्स, अपनी जरूरतों का क्या क्रम निर्धारित किया है कि क्या हमारे लिए जरूरी है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, पहला तो हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, इसलिए हमें डिसाइड करना होता है कि हमें किस रिसोर्स को किस जगह यूज करना है। रिसोर्सेज have alternative uses, एक और जो है इसमें वो ये है कि रिसोर्सेज have alternative use, हमारे जितने भी रिसोर्सेज हैं उनका अल्टरनेटिव यूज है। जैसे एक फील्ड है मेरे पास, ठीक है, खेत है, वाटर का मैंने एग्जांपल दिया, एक और एग्जांपल देता हूं, खेत है, इस खेत में मैं गेहूं का भी उत्पादन कर सकता हूं, I can produce wheat also and at the same time I can produce jowar also, ठीक है, मिलेट जिसको कहते हैं, मैं मिलेट का भी प्रोडक्शन कर सकता हूं, मैं वीट का भी कर सकता हूं, लेकिन मेरे लिए जरूरी ज्वार से ज्यादा क्या है, वीट है, क्योंकि वो मेरे घर के लिए खाने में काम आने वाला है। समझ में आ रहा है? तो इसलिए हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हैं और उनको फुलफिल करने के लिए जो हमारे आ, क्या बोल सकते हैं, हमारी नीड्स अनलिमिटेड हैं और उनको फुलफिल करने के लिए हमारे रिसोर्सेज क्या हैं, लिमिटेड हैं। तीसरा, वांट्स अनलिमिटेड हैं, और चौथा, क्योंकि अनलिमिटेड है इसलिए हमें उन अपनी जरूरतों को प्रायोरिटी देनी पड़ेगी कि कौन सा हमें पहले का किया। अब अगला वीडियो जो मैं लाऊंगा उस वीडियो में मैं आगे डिटेल में बात करूंगा कि डिफरेंस क्या है, फिर उसमें बात करूंगा सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमी, हर इकोनॉमी की क्या एक बेसिक प्रॉब्लम है, किसका प्रोडक्शन करना है, क्या नहीं करना है। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको पता होना चाहिए कि घंटी दबा देना है, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, टेक केयर।